हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? कैसा कहा है? केम छो? मजा में? और दौड़िया भाई कहाँ का है? हाजा ने? तो आज हम लोग जा रहे हैं चावल का धान देखने के लिए। अभी बारिश में लगाया था चावल का धान, तो अभी 10-15 दिनों में पक जाएगा वो, तो उसको काटेंगे। तो वही देखने के लिए जा रहे हैं कितना हुआ है क्या नहीं। और कल सुबह बारिश भी आई थी, तो धान खड़ा है कि गिर गया है नीचे, वो भी देखना पड़ेगा। तो चलिए आप लोगों को भी दिखाता हूँ कितना धान हुआ है हमारे वहाँ खेतों में और क्या हुआ है। चलिए। तो फ्रेंड्स अभी जा रहे थे हमारे खेतों में, लेकिन यहाँ पे देखो अभी भी बहुत सारा पानी भरा हुआ है। ये देखो आज सुबह बारिश आई थी बहुत, इसलिए ये खड्डे में पानी भर चुका है। और यहाँ पे धान लगाया था, लेकिन वो भी पानी आने के कारण बह चुका है। और ये देखो धान पकने वाला है, इसका धान निकलना चालू हो गया है। ये देखो अभी चलते हैं हमारे वाले खेतों में, पानी में से ही जाना पड़ेगा। चलो ये वाला रास्ता है, बहुत ही जंगल हो चुका है, फिर भी जाना पड़ेगा हम लोगों को। फिर हमारे वाला खेत का धान दिखाता हूँ आप लोगों को, चलिए। तो फ्रेंड्स फाइनली हमारे खेतों में आ चुके हैं, लेकिन क्या देखने को मिल रहा है ये देखो। सुबह बारिश आई थी, उसकी वजह से ये पूरा गिर चुका है। बड़ा बड़ा था हाइट में, ये उधर का खड़ा है और ये गिर चुका है बारिश आने के कारण। तो ये नुकसान हो जाएगा हमारा, पकेगा तो काटने में बहुत ही मुश्किल ही होगी, तो इसको जैसे तैसे काटना पड़ेगा। अभी चलते हैं आगे। तो फ्रेंड्स ये है दूसरे वाला खेत, इसमें अच्छा है, धान गिरा नहीं है बारिश के कारण, तो ये अच्छे से होगा। वो वाले खेत में तो नुकसान ही हो जाएगा हम लोगों को, जितना भी गिर चुका है उतना। अभी पूरा ये देखो धान निकलने लगा है, ये देखो ये अभी 10-15 दिनों में पक जाएगा। उसके बाद हम लोग काट लेंगे इसको, फिर काट के सुखा के धान को अलग कर देंगे। और अभी भी मौसम बारिश आने वाला है ऐसा हो चुका है, पता नहीं, मैं कुछ लाया भी नहीं हूँ छाता वगैरह। बारिश ना आ जाए तो अच्छा है, घर पे चला जाऊँगा, उसके बाद जितना आना हो आ जाए। चलिए आगे चलते हैं, कुछ दूसरा कुछ आप लोगों को दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स फाइनली हम लोग आ चुके हैं हमारे सब्जी वाले खेत में। यहाँ पे ककड़ी, भिंडी वगैरह बहुत कुछ किया है सब्जियाँ, जो कि अभी बारिश में ही होती है और घर के खाने के लिए काम आ जाती है। तो यहाँ पे है ये देखो, ये ककड़ी की बेल है और ये भिंडी है और ये चौरी है, वहाँ पे बैठी है छोटी सी। और ककड़ी दिखाता हूँ आप लोगों को, ये देखो आम के पौधे पे बैठी हुई है, लटकी हुई है।
ये आम के पौधे हैं जो लगाए थे, इसमें बेल भी है तो ये तो बाकी का हट जाएगा, फिर आम के पौधे ही रहेंगे। और यहाँ पे छोटी सी ककड़ी बैठी है, ये देखो। अभी बारिश ख़त्म होते होते बहुत ही बैठेगी, यहाँ पे भी बैठी है। तो खाने में मज़ा आ जाता है, ये देसी है। और ये कुछ भाजी है जो कि दाल वगैरह में डालते हैं तो अच्छा लगता है मतलब खट्टी खट्टी लगती है तो मज़ा आता है खाने के लिए। और आप लोगों को दिखाता हूँ अभी भिंडी में। ये देखो भिंडी बहुत सारी बैठी है। ये भिंडी के फूल्स होते हैं, ऐसा रहता है भिंडी आने के से पहले, बाद में ऐसा भिंडी बैठता है। ये देखो, पहले ऐसा फूल होता है, बाद में ऐसी भिंडी हो जाती है। ये देखो, अभी चलते हैं, बड़ी वाली ककड़ी ढूंढते हैं, एक दो लेके जाएँगे घर पे खाने के लिए। चलिए, वहाँ पे बैठी है फ्रेंड्स तो मैं तोड़ लेता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ आप लोगों को कौन सी कितनी बड़ी हम लोगों ने ककड़ी तोड़ी और कितनी लेके जाएँगे घर पे। चलिए। तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने इतनी सारी ककड़ी तोड़ ली है, घर पे लेके जाएँगे इसको खाने के लिए। और ये देसी ककड़ी के पास ऐसे कांटे जैसे होते हैं छोटे छोटे ये देखो, ये निकाल के धो के अच्छे से काट के खा सकते हैं, नमक डाल के, या तो फिर सलाद बना के भी खा सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है देसी वाली। ये देखो, इतनी ही लेके जाऊंगा, बाद में ये ख़त्म हो जाएगी तो वापस लेने के लिए आऊँगा ककड़ी। ये अलग टाइप की है, ये देखो। चलो अब इसको लेके जाते हैं घर पे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बांस बहुत है हमारी है, जो कि घर के कामों में यूज़ होती है और इससे बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें बनाते हैं। तो ये तो अभी बारिश आ रही थी तो बहुत सारी हो चुकी है, अभी काटा नहीं इसको, अभी बारिश ख़त्म होगी तो इसको काट के लेके जाएंगे और जैसे जैसे यूज़ होगा वैसे यूज़ करेंगे इसको। बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ भी बनती है इसकी, छोटी छोटी कुछ रखने वाला, ये सब बहुत कुछ बनता है इसका बांस का। अभी चलते हैं आगे। तो फ्रेंड्स, अभी जा रहे हैं हम लोग घर पे, इतनी सारी ककड़ी ले ली है, इसको घर पे ले जाके खाएंगे। तो आप लोगों को वीडियो कैसा लगा like comment share करके ज़रूर बताना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।